नमस्कार साथियों, जय किसान चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम खड़े हैं धान के प्लाट पर, जहां एक बहुत भयंकर समस्या है सफ़ेद माहू की। उन प्लाटों का निरीक्षण करने हम आज आए हुए हैं और आपको हम कृषक से भी मिलवाएंगे और उसकी उनने क्या ट्रीटमेंट लिया इसके बारे में भी हम पूरा बताएंगे, कौन सी वैरायटी है और इनने इसमें कौन कौन से रोग लगे, उसका क्या निदान किया और अभी वर्तमान में एक जो बहुत भयंकर समस्या है सफ़ेद माहू की, उससे उनके खेत में क्या समस्या आई है और उनने क्या क्या उपचार किया है जिससे कंट्रोल सफ़ेद माहू भी दिखाएंगे, उससे प्रभावित फसल भी दिखाएंगे आपको। तो कृषि संबंधी जानकारी जानने के लिए इस चैनल को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो हम चालू करते हैं आज का एक महत्वपूर्ण वीडियो जिसमें हम दिखाते हैं। पहले दिखाइए ये पूरा प्लॉट धान का, पूरा धान का प्लॉट, बढ़िया ये धान है। भाई साहब थोड़ा इसकी प्रजाति के बारे में बताइए, कौन सी वैरायटी है ये?
ये है पूसा की सोलह सैंतीस।
ये पूसा सोलह सैंतीस वैरायटी है। लगभग अब इसको कितने दिन हो गए लगे?
लगभग एक सौ बीस दिन के लगभग हो गए।
लगभग 120 दिन हो गए हैं। बाली भी इसमें अच्छी क्वालिटी की डाली हुई है, देखिए ये बाली है और बहुत बढ़िया वाली है। अब हम दिखाते हैं आपको, अब हम दिखाते हैं आपको जो सफ़ेद माहू के कारण इस धान में भयंकर रोग लगा है जिससे प्रभावित जगह को ये देखिए, ये बीच में बिल्कुल सफ़ेद माहू माहू के कारण ये फसल जल चुकी है। देखिए ये इसमें इस प्लॉट में लगभग चार से पाँच जगह ऐसा हमको देखने को मिला। तो हमारा भी मन हुआ कि हम भाई साहब से मिलें और उनने क्या उपचार किया है इसके बारे में दिखा। देखो यहाँ हम आपको सफ़ेद माहू को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, बहुत नीचे ले जाके दिखाइए। सफ़ेद माहू बिल्कुल धरती में इनने जो उपचार किया है उससे सफ़ेद माहू नीचे बिल्कुल मर के गिर चुकी है। बहुत ज़्यादा तादाद में है, हमारी आंखों से भी ये दिख रही है। आप इसको देखते रहिएगा अंत तक, हम आपको दवाई का नाम भी बताएंगे। आओ हम आगे और दिखाते हैं जहां ये प्रभावित फसल है। आगे देखिए ये बहुत बढ़िया धान की फसल लगी हुई है। इनने काफ़ी प्रगतिशील कृषक हैं हमारे यहाँ के और बढ़िया देखो हम जहाँ चल फिर रहे हैं वहाँ भी इनके खेत में खरपतवार बिल्कुल नहीं है, मतलब बहुत अच्छे से ये अपने खेतों का प्रबंधन करते हैं। और इनके यहाँ कई वैज्ञानिक तकनीकियों का यहाँ हमको देखने को मिला। इनके यहाँ ड्रिप सिंचाई भी लगी हुई है जगह जगह, वो भी आपको हम बताएंगे। अभी हम ले चल रहे हैं दूसरी जगह जहाँ सफ़ेद माहू के कारण इनकी फसल जो डैमेज हुई है या नुकसान हुआ है, देखते हैं हम बताते हैं आपको। ये देखिए जी, थोड़ा सा हमारे किसान भाइयों को आप इस बीमारी के बारे में बताइएगा।
ये अपना रोपा यहीं से स्टार्ट हुई है जी।
जे यहाँ पे रोपा क्या है, बच गया था थोड़ा तो इसको क्या निकाल नहीं पाए थे तो सबसे पहले यहीं लगी थी ये, है ना।
जी जी जी। हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
फिर यहाँ से इसने रस चूस के फिर ये पूरे प्लॉट में चली गई है ना।
वो तो फ्लाई मतलब मक्खी टाइप की रहती है तो उसको पूरे खेत में नुकसान करने में टाइम नहीं लगता।
हाँ हाँ। हाँ किसान भाई क्या है, अगर रोपा बच जाता है तो उसको अलग कर देना चाहिए।
अच्छा मतलब जो अपना रोपनी है उसमें बच जाती है तो हमारे जो कृषक बंधु हैं वो बता रहे हैं कि उसको पटा के अन्यत्र कर देना चाहिए क्योंकि वो लंबे समय की हो जाती है, इस कारण उनमें अन्य कीट व्याधियाँ भी आती हैं। और यहाँ खेतों में दो तीन चार चिट्ठे भी ऐसे ही दिख रहे हैं, मगर हम आपको वहाँ तक पहुँचा नहीं पा रहे हैं। हम इन किसान बंधु वैसे तो आ, मतलब है जो वैज्ञानिक हैं उनने बताया है थायोमैक्साम दवा बताई है इसकी, और ये बताई है उनने 300 ml प्रति एकड़ के हिसाब से 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से अपन इसको डाल सकते हैं। लेकिन भैया, लेकिन हमारे भाई साहब ने जो इसमें दवा डाली है और जो बढ़िया कारगर सिद्ध हुई उनसे ही सुनते हैं।
ये अपन ने इसमें सिजेंटा की चेस करके है वो डाली है।
अच्छा अच्छा, इनने सिजेंटा की चेस्ट डाली है और वास्तव में हम जहाँ प्लाट पे खड़े हैं तो वहाँ माहू का नियंत्रण, जो वाइट माहू है उसका नियंत्रण हमको देखने को मिला है। तो मेरे प्रिय किसान भाइयों, इतनी भयावह स्थिति अब क्या है, एक कहावत है, अंत भला सो सब भला। मतलब यदि हमारी फसल अंत में संवर गई तो मान लो कि हमारी फसल 90 परसेंट अभी सुरक्षित है और अंत खराब तो सब खराब। जैसी सोयाबीनों में इस समय अंत में बिल्कुल ऐसी स्थिति खराब बनी है। तो हमारे भाई साहब ने जो जानकारी दी उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय किसान, जय हिंद।